जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी हम बात करेंगे इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में होने वाले पहले टी ट्वेंटी I match की। दोस्तों जैसे कि आपको पता ही है, वर्ल्ड कप में हमारी टीम्स ने कहर मचाया, चाहे वो कोई भी मैच हो। दोस्तों ये देखो, सिंगल टीम से 290 हमारा रैंक आया, इसे थोड़ा सा नीचे कर देते हैं अगर होता है तो। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए कितने बंदे थे हमारा एक टीम का रैंक दोस्तों, 10-12 टीमें नहीं, सिंगल टीम दोस्तों। ये हमारी टीम थी, आप देख सकते हो। फिलहाल इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे। जो यहाँ से इम्पॉर्टेंट अपडेट निकल के आ रही है, आप में से ज़्यादातर लोगों के पास जो ये जयपुर का स्टेडियम है, सवाई मानसिंह स्टेडियम, इसकी नॉलेज नहीं होगी कि ये कौन सा ग्राउंड है या फिर कैसे यहाँ पे मतलब कि पिच बिहेव करती है, क्योंकि जो अंतिम यहाँ पे ओडीआई मैच हुआ था वो तो अभी 2013 में हुआ था। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल इसने कोई होस्ट नहीं किया। तो आप कहेंगे यहाँ पर अब पिच रिपोर्ट कहाँ से निकलेगी, है ना। एक और आपके माइंड में बात आ रही होगी कि थोड़ा सा नॉर्थ साइड में पड़ गया तो नॉर्थ में ठंड ज़्यादा पड़ती है, मैच शाम को है, जयपुर है ना दोस्तों, तो क्या ड्यू आएगा, ये भी आपके माइंड में होगा। इन्हीं चीज़ों का जवाब मैं आपको दूंगा दोस्तों। सबसे पहले एक चीज़ आप माइंड में बिठा लीजिए, ड्यू ज़रूर आएगी लेकिन इतनी नहीं आएगी। मेरा घर भी नॉर्थ में है दोस्तों, इतनी कोई ड्यू नहीं पड़ रही कि अपना हमारे व्हीकल गीले हो जाए, तो मुझे नहीं लगता कि कोई ज़्यादा ड्यू का फैक्टर पड़ेगा, ठीक है। दूसरी तरफ जो अभी टॉस जीतेगा बंदा वो चेजिंग ही करेगा। क्यों? ज़्यादा मैच जो है वो चेजिंग साइड ने जीते हैं। अब आप कहेंगे मैच तो हुए ही नहीं तो चेजिंग साइड कैसे जीत गई? दोस्तों आईपीएल में यहाँ पे मैचेस हुए हैं, 2019 का आईपीएल यहाँ पे 7 मैचेस हुए थे, आप क्यों भूल जाते हो? आईपीएल भी तो भारत में होता है, ये तो 1-2 साल से बाहर जाने लगा है, अदरवाइज़ तो भारत में ही होता था। और जयपुर की टीम राजस्थान रॉयल्स वो यहीं पे खेलती है। थोड़ा माइंड लगाया कीजिए ना, अपने जो कहते हैं सर्च का दायरा थोड़ा बढ़ाइए, ठीक है। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर करिए। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको पता है Playing 11 क्या रहेगी? Udcra को पता है, है ना। और दूसरी तरफ थोड़ा माइंड लगाइए दोस्तों, क्या रह सकती है भारत की Playing 11? कोहली भी नहीं है, बुमराह भी नहीं है, शम्मी भी नहीं है, जड्डू भी नहीं है, है ना। एक बार दिखाने चले आपको, ये देखिए। लेकिन उससे पहले दोस्तों हमारा Udcra channel subscribe ज़रूर कर लीजिए। और यदि आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं, जहाँ पे आपको मैं अपनी खुद की टीम देता हूँ जिसके साथ मैं खेलता हूँ, तो दोस्तों ये रहा, ये रहा दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक, जहाँ पे जाके आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। और जिस ऐप पे मैं खेलता हूँ यहाँ पे सबसे कम हेड टू हेड और सबसे कम, अ, ग्रैंड लीग्स के रेट होते हैं, that's why मैं यहाँ पे खेलता हूँ। आप भी ज़रूर खेलिए, ठीक है। तो चलिए, लाइक तो आपने कर ही दिया होगा। अब देखते हैं सबसे पहले पिच रिपोर्ट।
ये देखिए दोस्तों, मैंने रीड आउट कर लिया है, जो भी टीम जीतेगी बॉलिंग करेगी, बैटिंग यहाँ पे अच्छी होगी तो लगभग 180-85 आप लगा के चलिए, इतना ही स्कोर बनेगा। अब Playing 11 दोस्तों, मुझे भारत की ना थोड़ी सी फिट लगी नहीं Playing 11, जो क्रिकबज ने दिया मुझे गलत लग रही है थोड़ी सी, तो किसी और ऑफिशियल ऐप पे भी चेक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे दिखा दूँ मैं आपको, रोहित और ईशान किशन ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे, K L Rahul one down, Surya Kumar Yadav two down, Shreyas Iyer, उसके बाद फिर पंत, फिर अश्विन, अक्षर और साथ में यूजी चहल भी हैं, तीन स्पिनर बोल रहे हैं या हर्षल पटेल बोल रहे हैं, और भुवी, सिराज, दीपक। तो ये मुझे यहाँ पे दिक्कत ये लग रही है, तीन स्पिनर और दो पेसर का कोई मतलब ही नहीं है। तो अश्विन, अक्षर और चहल तीनों में से कोई दो ही खेलेंगे, तीनों नहीं खेलेंगे, ठीक है। दूसरी तरफ हर्षल, भुवनेश्वर, सिराज और दीपक, चारों में से कोई तीन खेलेंगे। यहाँ तक कि मैं और आपको बता दूं, भुवी तो पक्का खेलेंगे, हर्षल शायद बेंच पे बैठेंगे और सिराज और दीपक खेलेंगे, ठीक है, जहाँ तक मुझे लग रहा है। तो ये कॉम्बिनेशन होगा। एक बार किसी और ऐप पे सेम Playing 11 चेक करें ज़रा। आपको पता है दोस्तों Udcra बहुत मेहनत करते हैं, उसके बाद जाके आपको टीम बना के देते हैं, और उसी की वजह से हमारी सिंगल टीम भी कहर मचा जाती है। क्यों? क्योंकि उस अकेली टीम को बनाने में भी बहुत मेहनत लगती है ना अपनी। तो सीरीज़ पिक करते हैं, इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड। प्रीव्यू डाला ही नहीं है यहाँ पे, चलो कोई बात नहीं, यहीं पे चलते हैं फिर। भारत के प्रीव्यू देखा जाए ज़रा, रोहित, राहुल, श्रेयस, अ, अक्षर, ईशान बाहर भी बैठ सकते हैं, आवेश भी खेल सकते हैं, वैसे तो वेंकटेश अय्यर भी खेल सकता है, ऋतुराज गायकवाड़ भी काफ़ी बड़े नाम है दोस्तों, ऐसी बात नहीं है, किसी को भी चांस दिया जा सकता है, पहला मैच है। लेकिन जो दूसरी टीम है दोस्तों न्यूजीलैंड, उसके गुजारा इनके पास ऑप्शन नहीं है, इनकी टीम लगभग सेम रहेगी। डैरी मिचेल, गप्टिल, अब चपमैन आ जाएंगे दोस्तों, लेफ्ट हैंडेड है, मैं आपको दिखा दूं एक बार, चपमैन कहाँ पे है, ये देखिए दोस्तों लेफ्ट हैंडेड है मार्क चपमैन, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं, काफ़ी तगड़ा बैट्समैन है दोस्तों ये। ग्लेन फिलिप्स राइट ही आ गए, टिम साइफर्ट आ गए, जिमी नीशम आ गए दोस्तों। नीशम का वैसे चांस नहीं था, लेकिन इतने तगड़े प्रदर्शन के बाद अब वो फिनिशर की भूमिका हार्दिक पांड्या की तरह निभाते हैं। उसके बाद मिचेल सेंटनर मिलने, मिलने के चांस नहीं है दोस्तों, नहीं नहीं ये गलत लिखा है इन्होंने। लोकी फर्गूसन अवेलेबल है, वो खेलेंगे। साउदी, फिर साउदी, सोडी और बोल्ट, ये इनकी अपनी रहेगी इनकी, ठीक है। तो ये आप नोट डाउन कर लीजिए, ये एक गलत है दोस्तों, अपना लॉकी फर्गूसन आएंगे यहाँ पे। दो स्पिनर आ चुके हैं, सेंटनर और सोडी, ठीक है। तो चलिए अब आप कहेंगे कि सर अपने स्टाइल में टीम बना के दिखाइए, तो जो भी टीम दोस्तों टॉस जीतेगी वो चेज़ करेगी, चेजिंग यहाँ पे आसान रहेगी। पिछले भी लगभग आईपीएल मुझे लगता है सात में से शायद छः यहाँ इन्होंने लिखा भी है शायद कहीं पे, हाँ ये रहा, सेवन मैचेस में से छः मैच आईपीएल, लेकिन आईपीएल में ग्राउंड अलग होते हैं, वैसे ग्राउंड अलग होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना थोड़ा सा। अब बैट बॉल पे भी हम खेलेंगे, ड्रीम इलेवन पे भी खेलेंगे। बैट बॉल पे खेलने का मतलब क्या है दोस्तों, ये देखिए बीस रुपये डिस्काउंट मिल रहा है आपको, और बीस की बीस टीमों में बीस रुपये मिलेगा, और क्या चाहिए आपको। That's why मैं इस ऐप पे खेलता हूँ दोस्तों। सभी लीग्स में डिस्काउंट है यहाँ पे, ग्रैंड लीग में, और यहाँ तक कि आपको फ्री में भी मिल रही है लीग, कितनी भी लगा सकते हो, लिखा हुआ है यहाँ पे, कोई हाइड नहीं है, कहते हैं हिडन कॉस्ट नहीं है, जो है आपके सामने है, ठीक है। तो चलिए दोनों ऐप्स पे टीम बनेगी, ओपन करते हैं, दूसरा ऐप भी ओपन करेंगे, ड्रीम इलेवन, दोनों ऐप ओपन करे जाएंगे। अब यहाँ पे कोई डिस्काउंट नहीं है, आप देख लीजिए, एक मिनट चला गया, यहाँ पे कोई डिस्काउंट नहीं है, आपके सामने है, ठीक है। क्रिएट टीम करते हैं। अब देखिए सब लोगों ने धड़ाधड़ धड़ाधड़ ऋषभ पंत को लिया हुआ है, लेकिन एक चीज़ नोट डाउन करिए, ध्यान से सुनना मैं क्या बोलना चाहता हूँ। ये देखिए, अगर ईशान किशन खेलते हैं वो ओपन करेंगे, ठीक है, और साइफर्ट, साइफर्ट कौन से नंबर पे आ रहा है, one two three four fifth, पाँचवें नंबर पे साइफर्ट आ रहे हैं, और यहाँ पे one two three four fifth six. तो पंत को लेने का क्या मतलब है यार? तो थोड़ा माइंड लगाइए, टॉस के अकॉर्डिंग प्लेयर लेना आपको। सबसे पहले ईशान किशन पक्का लेना, अगर खेलते हैं डेफिनेटली लेना है, चले ना चले कोई मतलब ही नहीं है, इन्होंने लेना ही लेना है, ठीक है। दूसरी तरफ अगर बैटिंग पहले आती है भारत की तो पंत को सोच सकते हो, बैटिंग बाद में आती है पंत को सोचना भी नहीं है। अब ये छिहत्तर परसेंट मुझे नहीं पता ब्लाइंडली लिया हुआ है यार, गलत है ये बिल्कुल गलत है। क्यों? मान लीजिए ईशान नहीं खेल रहे तो जिसकी पहले बैटिंग है उसको ले लीजिए टीम में, है ना, वेरी सिंपल यार, क्या दिक्कत है। अगर ईशान खेलते हैं तो डेफिनेटली ईशान लीजिए, पर साइफर को देने की ज़रूरत ही नहीं है, इनके अलावा उनको बैट्समैन ले लेंगे, क्या दिक्कत है। माइंड के साथ टीम बनाइए दोस्तों, वो कहते हैं ना खेलो दिमाग से, वो काम है। अब एक और चीज़ अगर आपको याद होगी, रोहित कैप्टन बनते हैं तो बहुत बड़ी इनिंग्स आती है उनके बल्ले से, ध्यान रखना। विलियमसन को लिया हुआ है, ये गलत है यार, विलियमसन तो रेस्ट पे है, और लिया भी कितने लोगों ने हुआ, ये देखिए एटी थ्री प्रतिशत लोगों ने लिया, ये गलत है यार, ये बिल्कुल गलत है, ये खेल नहीं रहे, इन्हें इग्नोर करिए। राहुल, राहुल एज यूजुअल बहुत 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 तगड़े प्लेयर हैं दोस्तों, ठीक है। उसके बाद न्यूजीलैंड की अगर बात की जाए, गप्टिल की अब उम्र हो चुकी है, तो गप्टिल की जगह हम डैरी मिचेल को चांस देंगे। न्यूजीलैंड का केवल एक बैट्समैन आया। उसके बाद देखेंगे दोस्तों ग्लेन फिलिप्स चौथे नंबर पर आएंगे, बहुत बढ़िया प्लेयर है। डैरी मिचेल के बाद मार्क चैपमैन दोस्तों लेफ्ट हैंडेड है, बहुत बढ़िया खेलते हैं, तो मार्क चैपमैन को मौका दिया जाए। अरे लिया ही नहीं है किसी ने, ये गलत है यार। अब इतने इंपॉर्टेंट प्लेयर को जनता नहीं ले रही, वो मेरी समझ से परे है। बहुत बढ़िया खेलते हैं दोस्तों, लेफ्ट हैंडेड प्लेयर है, आप देखेंगे इनकी बैटिंग आपको अच्छी लगेगी। उनके बाद जिमी नीशम अगर पहले बैटिंग आती है, बाद में आती है तो नहीं लेना। टॉस के अकॉर्डिंग टीम बनानी है दोस्तों आपको, ठीक है। ये टीम कैसे बन रही है? अगर न्यूजीलैंड की पहले बैटिंग आती है, ठीक है, मैं शायद आपको बताना भूल गया, इसमें न्यूजीलैंड की पहले बैटिंग आती है तो हम टीम बना रहे हैं। जिमी नीशम भारत की बाद में आएगी ना, तभी तो भारत का हमने दोनों ओपनर लिया है, वन डाउन लिया है, है ना। माइंड लगाइए दोस्तों, माइंड से ही टीम बनती है। उसके बाद भारत की तरफ से डेथ बॉलिंग कौन करेगा? Harshal Patel if he is in playing eleven definitely वो करेंगे। अदर अदरवाइज सिराज कोई तो खेलेगा ना दोनों में से, जो भी बंदा खेलेगा उस टीम में ले लेंगे, मैं पहले बता रहा हूँ। हर्षल खेलते हैं तो हर्षल, सिराज खेलते हैं तो Siraj, whosoever is in playing eleven we should take it, हम उसे ले लेंगे। उसके बाद तीसरा पेसर इनका भूवी खेलता है, जो भी बंदे देखे, मैंने बोला ना दीपक को छोड़ के बाकी जो दो पेसर होंगे उन दोनों पेसर्स को लिया जाएगा। देखें जरा दो पेसर कौन है, सिराज और भुवनेश्वर या हर्षल पटेल, जो भी बंदा खेलेगा, चारों में से जो खेलेगा उसे टीम में ले लेंगे हम। कोई भी दो ले लेते हैं अभी पेसर नहीं, एक बड़ा थोड़ा सारा क्रेडिट वाला प्लेयर लेते हैं हम, ठीक है। दोनों में से देखे ना भारत के तीन पेसर खेलेंगे, दीपक मुझे लगता है पक्का खेलेंगे, तो दीपक के अलावा जो भी दो पेसर खेलेंगे दोनों टीम में ले लेंगे। माइंड लगाइए दोस्तों। अब दूसरी तरफ अब अय्यर को छियालीस प्रतिशत लोगों ने लिया है, अच्छी बात है, लेकिन खेलने के चांस बहुत कम है। अभी आप थोड़ा सा सोचिए, न्यूजीलैंड की तरफ से ओपनिंग कौन करेगा? ट्रेंट बोल्ट करेंगे, ले चुके हैं टीम में। अब भारत में भारत की टीम स्पिन के आगे इतनी जल्दी कमज़ोर नहीं पड़ेगी, लेकिन दूसरी टीम कमज़ोर ज़रूर पड़ेगी और वो चहल के आगे या अश्विन के आगे कमज़ोर पड़ सकती है। <coughs> सॉरी दोस्तों, थोड़ी सी तबीयत अभी भी ख़राब लग रही है मुझे अपनी। अब देखिए इस टीम में आपको कमी क्या लग रही है, तीन बैट्समैन आ गए, लेकिन एक कमी है, भारत की जगह हम न्यूजीलैंड के चार बैट्समैन लेना चाहते हैं। ग्लेन फिलिप्स मैं टीम में चाहता हूँ कि मेरी टीम में हो, तो, तो आप चाहें तो एक प्लेयर इनका ले सकते हो, किसी भी अश्विन या चहल को निकाल के आप टीम में इसे ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप फिलिप्स को ले सकते हो, लेकिन बैटिंग फिर तीन बहुत है दोस्तों, क्योंकि वनडे मैच तो ये है नहीं। लेकिन आप गलती कर रहे हो, क्या मैंने बोला है बैटिंग पिच है दोस्तों, दोनों तरफ से बड़ा स्कोर बनेगा, तो अब आपका माथा खणका होगा दोस्तों, बॉलिंग विकेट ही नहीं है तो इतने बॉलर क्या करने, है ना। तो निकालिए बाहर चहल को और लीजिए न्यूजीलैंड का एक और बैट्समैन। तो क्या करना है, एक और बैट्समैन लेना है, कौन सा लेना है देखें जरा।
डैरी मिचल, गप्टिल हमने नहीं लेना, चैपमैन आज का फिलिप्स, डेफिनेटली दोस्तों ग्लेन फिलिप्स। ये देखिए आ चुके हैं दोस्तों, चार बैट्समैन हो चुके हैं। अभी अभी आप चाहें तो भारत का भी एक और बैट्समैन बढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर आप लोग चाहते हो तो। ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है, आप ले सकते हो, लेकिन मैं चार के साथ जा रहा हूँ, भारत के तीन बॉलर लेके जा रहा हूँ मैं। कैप्टन कौन बनेगा? Ishan Kishan will be our captain. उसके बाद वीसी, वीसी कौन बनेगा बताइए दोस्तों। पहले मैच के प्लेयर को वीसी बिल्कुल भी मत बनाना, तो रोहित शर्मा। दोनों ओपनर्स को ट्राई करेंगे, भारत के ही, भारत में मैच है ना। ये देखिए, अब मान लीजिए न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग कर रहा है तो फिर आपका भुवनेश्वर बाहर चला जाएगा, लॉकी फर्गुसन टीम में आ जाएगा। ये देखिए, उसके बाद अश्विन और सिराज सेम रहेंगे बॉलिंग में। फिर दोस्तों बैटिंग में ग्लेन फिलिप्स आपका बाहर चला जाएगा और भारत का चौथे नंबर का प्लेयर आ जाएगा सूर्य कुमार यादव या श्रेयस अय्यर। देखते हैं जो भी बंदा आएगा बैटिंग करने, वो पता लग जाएगा ना मैं प्लेइंग से। तो ये टीम बनेगी अपनी। नीशम को भी फिर आप बाहर कर सकते हो, नीशम की कोई खास ज़रूरत नहीं पड़ेगी टीम में। नीशम की जगह आपकी टीम में इनका एक टॉप ऑर्डर का प्लेयर होना चाहिए। अपना डैरी मिचेल आ गया, चैपमैन आ गया, मार्टिन गप्टिल ट्राई कर सकते हो, फिर आपको दिक्कत वाली बात नहीं है, you should try him. तो ये टीम बनेगी आपकी। भारत के फिर भी दो प्लेयर रख सकते हो आप, कोई दिक्कत वाली बात है। छोटी को ट्राई कर सकते हो फिर आप अश्विन की जगह पे, थोड़ा सा फ़ायदे का सौदा रह सकता है। सी वी सी यहाँ पे आपका डैरी मिचेल कैप्टन रह सकते हैं, सिर्फ बैटिंग कर रहे हैं। वाइस आपका बोल्ट रह सकता है, फिर बॉलिंग में अंत में विकेट्स भारत ज़रूर गिराता है अपनी। ये देखिए इस तरीके की आपकी टीम रह सकती है। अब आप कहेंगे सर हमें और भी कुछ चाहिए, तो आप कमेंट करिए दोस्तों, जो चीज़ आप देखना चाहो आपको कमेंट में ज़रूर मुझे बताना, आपको अगले मैच में वो भी चीज़ मिलेगी। धन्यवाद दोस्तों।